दोस्तों वीडियो को पूरा का पूरा एंड तक सुनना, साथ में मैं आपको पूरा का पूरा प्लानिंग बताऊंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, कौन से ऐसे सम्स है जो आपको याद से प्रैक्टिस करके जाना है। कम से कम कुछ नहीं तो 20 तक तो आप आराम से स्कोर कर लो, क्योंकि अभी तक आपने जितने भी इनसेम दिए थे, ये एक ऐसा इनसेम है दोस्तों जिसके अंदर पूरा का पूरा सिलेबस बहुत ही डिफिकल्ट है। बोला जाए तो इसके अंदर बोलते हैं कि दो यूनिट है, पर बोला जाए तो भाई टोटल चार यूनिट का आप प्रिपरेशन कर रहे हो, इसलिए पूरा का पूरा अपना दिमाग जो है बहुत ही अच्छे से और प्रॉपर प्लानिंग से जाना है। और कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा हो रहा होगा, अगर जो लोग एक दो दिन में चीज़ों को पढ़ने की कोशिश कर रहे होंगे तो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे होंगे। तो चलो वन बाय वन चीज़ों को मैं स्टार्ट करता हूँ। देखो दोस्तों, सबसे पहले अगर आपको कंफ्यूजन से बचना है तो कुछ ऐसे टॉपिक्स करके जाओ। देखो मैं यहाँ पे अभी टू डेज प्लानिंग भी बताऊंगा और आज ही आपको ऐसे टॉपिक्स को कवर कर लेना चाहिए कि कम से कम हमारा इनसेम में ट्वेंटी मार्क्स तो कम से कम फिक्स हो जाए, और जिससे एंड सेम का जो हमारा सिलेबस है, अगर आप देखोगे आपका एंड सेम का सिलेबस ईजी है इसके कंपैरिजन में, तो आप एंड सेम में स्कोरिंग अच्छा कर सकते हो। तो कम से कम यहाँ पे ट्वेल्व ला दोगे तो वहाँ पे ट्वेंटी एट लाना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, पर वहाँ पे वहाँ पे भी आपको मेहनत करना होगा। पर यहाँ पे अगर आप देखोगे यार डेरिवेटिव इंटीग्रेशन में पूरा का पूरा दोनों ही लेसन है, ऐसा कोई भी एक टॉपिक नहीं है जिसके अंदर डेरिवेटिव इंटीग्रेशन से थोड़ा सा हम बच जाए। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो मुझे, मैं सबसे पहले आपको सजेस्ट करूंगा कि यार जेड इनवर्स का जो टॉपिक है, इसका यूट्यूब पे मैंने वीडियो डाला है पार्शियल और इन्वर्जन, ये आपको सबसे पहले कवर कर लेना चाहिए। पिछले बार जो हमारा क्वेश्चन पेपर आया था, देखो मेरे पास क्वेश्चन पेपर है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि पी वाई क्यूज जो है, जो प्रीवियस ईयर्स पेपर आपके पास आपके अलग अलग ग्रुप्स हैं, आपको वहां पे मिल गया होगा, नहीं मिला होगा तो आप अपने दोस्तों से मांग लो। तो वहां पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन नंबर थर्ड और फोर्थ में, क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ का जो एनालिसिस अगर मैं करूं तो दोस्तों यहाँ पे देखो ए दिया है, ए के अंदर पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन, तो पहला और दूसरा क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पहला क्वेश्चन जेड ट्रांसफॉर्म का था और दूसरा क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे जेड इनवर्स का क्वेश्चन है। और अगर आप ध्यान से नीचे आ रहे हो दोस्तों, देखो ये बी पे आ रहे हो, तो बी में यहाँ पे दोस्तों डिफरेंशियल इक्वेशन वाला क्वेश्चन है और यहाँ पे सी में फिर से हमारा फोर ईयर वाला क्वेश्चन है। तो अगर आप ध्यान से देखो पार्शियल वाला अगर आप कर लेते हो, पार्शियल और इन्वर्जन कर देते हो, तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन आपका आराम से यहाँ पे निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पे हमें एनी वन ही करना है, तो यहाँ पे पांच मार्क्स तो आपके हाथ में डायरेक्ट बाय डायरेक्ट आ जाते हैं। और दोस्तों ये देखो डिफरेंशियल इक्वेशन है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपका सेम टू सेम पैटर्न ऐसे ही आएगा, बट हम प्रीवियस ईयर से थोड़ा बहुत एनालिसिस कर सकते हैं। अब ये एक ऐसा टॉपिक है, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको कोई फॉर्मूलेज याद करने की जरूरत नहीं, बस एक ही फॉर्मूला याद करो और आराम से इस टॉपिक में पूरा का पूरा मार्क्स मिलेगा। तो भाई मेरा सभी से रिक्वेस्ट है कि इस टॉपिक को, ये दोनों टॉपिक को आपको अच्छे से रेडी कर लेना चाहिए और इसमें ज्यादा कुछ है ही नहीं, तो आपका पांच मार्क्स तो कंफर्म हो जाएगा। इसमें से एक टॉपिक आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड में दिखाई देगा, पर आपको क्या करना है, दोनों में से एक यहाँ पे आपको दिखेगा तो वो वाला आप अटेम्प्ट कर लेना। तो पांच मार्क्स आपका ऐसे करो कि कल की तैयारी इस तरह करो कि कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं, जैसे अगर आप स्टार्टिंग में शॉर्टकट मेथड करने जा रहे हो तो भाई उसमें इतने सारे मेथड है कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जा रहे हैं। तो मैं बोल रहा हूँ कि भाई आप आगे बढ़ो, आगे बढ़ो और ये वाला करके रख लो, पांच मार्क्स आपका रेडी करके रख लो।
अब दोस्तों ये जैसे ही आपका पाँच मार्क्स रेडी हो जा रहा है, नेक्स्ट है दोस्तों डिफरेंशियल इक्वेशन। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है और ये टॉपिक आपको करना चाहिए। पिछले बार इसके ऊपर फाइव मार्क्स का क्वेश्चन इसी में पूछा गया है, देखो यहाँ पे पूछा गया और यहाँ पे फाइव मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया और क्वेश्चन नंबर थर्ड में नहीं, क्वेश्चन नंबर फोर में ही पूछा गया। तो ये अगर आप करके रख लेते हो तो आपका काम यहाँ पे हो जाता है। कहीं ना कहीं आपको दोनों में से एक जगह पे डिफरेंशियल इक्वेशन का एक सम तो दिखेगा, तो हो जाएगा। अगर दिखाई दिया तो अपना काम हो गया। तो दस मार्क्स तो आपको सीधा सीधा यहाँ पे दो टॉपिक कवर करने में ही मिल जा रहा है। और ये दो टॉपिक कवर करने में मैक्सिमम मैं बोल रहा हूँ आधे घंटे का टाइम जाएगा, या बहुत अच्छे से कवर कर रहे हो तो एक से दो घंटे का टाइम जाएगा। आप मेरे वीडियोस को देख लो, वीडियोस को देखने के बाद आप बहुत अच्छे से बाकी की चीज़ों का और भी सम्स का प्रैक्टिस करो। अगर आपसे पॉसिबल हो रहा होगा लास्ट टाइम पे, आज तो मैंने जो हमारे कोर्सेस हैं उसके ऊपर मैंने टू हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट भी दिया है आज के कोर्सेज पे। तो P G A two hundred अगर आप कूपन कोड डालते हो तो उसका डिस्काउंट है। आपको मैं कोर्सेज का जो एप्लीकेशन का लिंक है वो मैंने दिया हुआ है नीचे। हाँ, एप्लीकेशन जो है गूगल की न्यू पॉलिसी आई है तो उसने बहुत सारे एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से अनलिस्ट किया, तो उसमें से हमारा भी टॉप एप्लीकेशन चल रहा था तो हमें भी साइड किया है, पर दो तीन दिन में आ जाएगा वो एप्लीकेशन। बट हम इसलिए आपको एक वहाँ पे एपी के फाइल का एक लिंक दे रहे हैं नीचे, आपको कमेंट सेक्शन में दिखाई देगा, वहाँ से जाके आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके कोर्सेस आप चाहिए तो तीन चार दोस्त जो रहते हो साथ में मिल के ले लो। प्रो बैच का चार्जेस भी बहुत कम है, तो आप बहुत आसानी से ये सब चीज़ें कवर कर सकते हो। तो ये तो आपको यूट्यूब पे ही मिल जाएगा, ये वाला पार्ट मैंने यूट्यूब पे नहीं करा है, तो ये वाला पार्ट आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो दस मार्क्स तो आपका सीधा सीधा हो गया। अब दोस्तों देखो फोर ईयर और हाँ ये वाला पार्ट मैंने कराया है, बट अगर एप्लीकेशन में अगर आप आते हो तो एप्लीकेशन में मैंने आपके यूनिवर्सिटी वाइज स्पेसिफिक बहुत अच्छे से कराया है। यहाँ पे जो मैंने यूट्यूब पे कराया है ये टॉपिक फोर ईयर का, ये मैंने सभी यूनिवर्सिटी को इंक्लूड करके करवाया है। तो ये यहाँ पे डायरेक्ट बाय डायरेक्ट आपको दोस्तों ये दो टॉपिक देखो, जिनको जस्ट ट्वेल्व के क्राइटेरिया में पहुँचना है तो उनका सबसे पहले ये जेड ट्रांसफॉर्म वाला टॉपिक मेरे हिसाब से सबसे पहले कवर कर लेना चाहिए। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, तो फटाफट आपको यहाँ पे मार्क्स हो जाएगा, दस मार्क्स तो यहाँ पे आपके हाथ में आ जाएंगे। अब ये दस मार्क्स आने के बाद आपको एक बेसिक जेड ट्रांसफॉर्म का भी लेक्चर देख लेना चाहिए कि पांच मार्क्स का अगर समझो इसमें से कुछ गड़बड़ हुआ तो पांच मार्क्स का वो सम आ जाएगा। और सबसे अच्छा है कि एनी टू एनी वन इस तरह से आ रहा है तो बहुत अच्छा है। तो ये दस मार्क्स तो आपके हाथ का, अगर आपने फोर ईयर नहीं किया तो। पर मैं बोल रहा हूँ कि फोर ईयर के फॉर्मूले याद हो गए तो आराम से ये टॉपिक, और इसमें कुछ ना कुछ तो आप फॉर्मूले लिख के आओगे, कुछ ना कुछ तो आपको मार्क्स मिलेगा। हाँ, एप्लीकेशन अगर आपके आज मैं बोला दो तीन दोस्त मिलके भी अगर ले ले रहे हो तो इसका टॉपिक मैंने एप्लीकेशन पे बहुत ईजी वे में करवाया है। अब देखो दोस्तों ये होने के बाद अब आपका प्लानिंग कहाँ रहना चाहिए। देखो क्वेश्चन नंबर वन में किस तरह से आपको, लेसन नंबर वन बहुत बड़ा लेसन है यार, और बोला जाता है एक लेसन में दो लेसन की चीजें हैं। देखो सबसे पहले ये वाला तो करना ही पड़ेगा शॉर्टकट मेथड। अब आप बोलोगे सर शॉर्टकट मेथड, मैं देखो ट्राई करूंगा कि शॉर्टकट मेथड के ऊपर मैं एक वीडियो बना दूं।
जिससे पूरे के पूरे शॉर्टकट मेथड को मैं एक सिंपल ट्रिक में अगर आप नीचे कमेंट करते हो तो जैसे मैंने अगर आप देखोगे, मैं पहले भी मैंने आपको वन शॉट वीडियोस बना के दिए हैं तो शॉर्टकट मेथड का मैं ऐसे आधे घंटे का एक पूरा का पूरा वीडियो बना दूँ, जिसमें पूरे के पूरे शॉर्टकट मेथड एक ही में कवर हो जाए। तो अगर आप नीचे कमेंट करते हो, अगर इस वीडियो को 500 लाइक आता है तो मैं बना दूँगा। तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को 500 लाइक करवा दो। तो उससे आपका काम क्या हो जाएगा, छः से सात वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो आपका ये वाला काम जैसे, क्योंकि ये जब तक नहीं कंप्लीट करोगे नीचे की चीज़ों में कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ पे इनकी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो ये कवर कर लो, पर उसके पहले दोस्तों आपको कॉम्प्लीमेंट्री फ़ंक्शन वाला वीडियो तो करना ही पड़ेगा ये। फिर उसके बाद ये वाला आप कवर करो, ये दोनों ही क्वेश्चन में आपको ये दिखाई देगा। हाँ अब देखो यहाँ पे कॉसिस है और लीजेंड्रेस जो दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये दोनों ही टॉपिक हमेशा एक दूसरे के अपोजिट वीडियोस मतलब अपोजिट क्वेश्चंस में दिखाई दे रहे हैं। मतलब अभी तक जो हमने, मेरे पास 2023 का फैब का जो पेपर है उसका मैं एनालिसिस कर रहा हूँ, तो दोनों क्वेश्चंस अपोजिट में है। तो आप दोनों में से अगर कोई एक अगर अच्छे से तैयार कर ले रहे हो तो दूसरे को थोड़ा बहुत देख लो, पर अगर जस्ट आपको देखो पास जस्ट होना है, ट्वेंटी तक पहुँचना है, तो मैं आपको सजेशन दे रहा हूँ कि आप देखो ये वीओपी का आप कर लो, वेरी ये देखो वेरिएशन ऑफ पैरामीटर बहुत सिंपल टॉपिक है यार, सीधा सिंपल फॉर्मूला है, direct by direct sum solve होता है। ये वाला टॉपिक थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन क्रिएट करेगा, मल्टीप्लायर वाला टॉपिक। तो यहाँ पे ग्रुपिंग और मल्टीप्लायर का सम आने के चांसेस रहते हैं। यहाँ पे साइमल्टेनियस लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के ये दोनों में आपको यहाँ पे इस तरह से चीजें दिखाई देगी। तो मेरे हिसाब से आपको ये टॉपिक आप कवर कर सकते हो। इसके सम्स एज इट इज आप प्रैक्टिस कर लो, उसमें से बहुत सारे सम सिमिलर आते हैं। ये टॉपिक आपका शायद ये वाला टॉपिक आपको यूट्यूब पे नहीं दिखाई देगा, बाकी ये सब तो मैंने यूट्यूब पे सब बनाया है, ये शायद नहीं दिखेगा। और ये साइमल्टेनियस लीनियर डिफरेंशियल ये भी ऐप पे ही बस मैंने बना के डाला है। तो ये जो चीज़ें हैं तो आप क्या करो, इसमें से कम से कम ये दो कवर कर लोगे ना तो 10 मार्क्स की चीज़ें यहाँ पे भी आपकी, हाँ 10 मार्क्स की चीज़ें यहाँ पे भी आपकी कवर हो जाएगी। और शॉर्टकट मेथड से कुछ नहीं तो दोस्तों एक आध सम तो आप कवर कर ही लोगे। तो एनी टू है ना, हाँ पाँच, हाँ तो आप आराम से शॉर्टकट मेथड से एक सम करके मतलब चाहो तो 15 मार्क्स यहाँ पे भी आप कवर कर सकते हो। तो, तो भी मैं यहाँ पे अगर समझो आपने ये वाला कवर किया ना वेरिएशन ऑफ पैरामीटर, तो यहाँ पे और एक कोशिश कर लिया तो भी आपको 10 मार्क्स मिल जाते हैं। पर उसके पहले आपको ये वाला मेथड आना चाहिए, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन और शॉर्टकट्स। तो आराम से आप 25 30 के आसपास पहुँच जाते हो। अब मैं आपको यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ कि भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से आपको करने चाहिए। तो देखो यहाँ पे top ten most important question. अब देखो engineering में अगर आप हो तो यहाँ पे आप बोलोगे कि सर वो सम भी आप लिख के बता दो, जैसे आप ट्वेल्थ और टेंथ में हम लोग को देते थे। तो भाई engineering में मैं आपको बता दूँ कि जो सम्स हैं नंबर्स में थोड़ा बहुत आपको चेंजेस दिखाई देता है, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। फिर भी मैंने जितने सम्स लेक्चर्स में कवर कराए हैं, अगर आपने अच्छे से कवर कर लिया तो most of the sums repeated भी दिखाई देते हैं। दोस्तों अगर आप देख रहे हो तो सबसे पहले मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ कि आप जेड इनवर्स कवर करो।
जेड इनवर्स के कम से कम आप टू सम कवर करो, जेड इनवर्स के दो सम आप पार्शियल के कवर करो और एक सम अगर आप इन्वर्जन मेथड का करोगे तो चलेगा। तो टोटल कितने हो गए दोस्तों, टोटल यहाँ पे थ्री क्वेश्चन हो गए। और जेड ट्रांसफॉर्म के मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे दो क्वेश्चंस कर लो, जैसे टू रेस टू के वो साइन समथिंग आपको कंपाउंड एंगल के फॉर्मूले में दिया तो उस टाइप का। तो यहाँ पे टोटल पाँच क्वेश्चन अगर आप इसके कवर करते हो, और हाँ, और डिफरेंशियल इक्वेशन का आप यहाँ पे वन क्वेश्चन कवर कर लो, मैं तो बोल रहा हूँ इसको दो कर लो, अच्छा रहेगा। तो देखो टू और one three three four five six seven, seven question में आपको कम से कम यहाँ पे कुछ नहीं तो दोस्तों दस मार्क्स आपके हाथ में आ जाएगा। अब ये सेवन क्वेश्चन अगर आप बोलोगे सर ये सेवन कौन सा करूँ, भाई आप कौन सा भी कर सकते हो, कौन सा भी करो, पर अगर कोई, अगर मेरा जैसे तीन चार दोस्त मिलके अगर एप्लीकेशन ले रहे हो तो उसमें जो मैंने सम्स कराया अगर वो करोगे तो वो ऐसे सम्स होते हैं कि आप कोई भी सम आया तो आप सॉल्व कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे ये होने के बाद नेक्स्ट आपको जेड ट्रांसफॉर्म होने के बाद आपको फोर ईयर, फोर ईयर का थोड़ा सा इसमें इंटीग्रेशन हाई लेवल के होते हैं, तो, तो मैं आपको यहाँ पे ये बोल रहा हूँ कम से कम इसके जो चार क्वेश्चंस जो मैंने वीडियोस में कवर कराए होंगे, तीन से चार क्वेश्चन बस उतना ही करो, उससे ज़्यादा मत करो। तो मेरा तो सजेशन आप चार में बोल रहा हूँ, पर अगर आपसे हो रहा है चार करो, नहीं तो दो क्वेश्चंस कवर तो कम से कम करो। तो सेवन और टू कितना हो गया दोस्तों, नाइन, और प्लस अगर आप वन क्वेश्चन करते हो तो ये टॉप टेन क्वेश्चन हो गए इस यूनिट के बहुत अच्छे से। तो ये top ten most important question अगर आप कवर करोगे तो यूनिट नंबर सेकंड में बस आपको टॉप टेन क्वेश्चन करना, उससे ज़्यादा नहीं करना। सब यूनिट नंबर फर्स्ट में बताओ यार, यूनिट नंबर फर्स्ट में तो सीधा सिंपल है। देखो यहाँ पे यूनिट नंबर फर्स्ट में आपको कैसे प्रैक्टिस करना है, देखो उससे ज़्यादा मत करो। देखो यहाँ पे कॉसिस है ना, इसके दो सम प्रैक्टिस करो, यहाँ पे इसके कम से कम दो सम प्रैक्टिस कर लो, और इसके कम से कम दो और दो चार क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो। और दोस्तों यहाँ पे कम से कम देखो टू टू, यहाँ पे कम से कम दोस्तों तीन सम प्रैक्टिस करो। पहले पूरे के पूरे शॉर्टकट मेथड रिवाइज कर लो, फिर लास्ट वाले जो ट्रिग्नो मतलब जो मिक्सअप टाइप के ना उसके ऐसे तीन क्वेश्चन मिक्सअप टाइप वाला लेना कि जिसके अंदर तीनों टाइप कवर हो जाए, ई रेस टू एक्स भी हो जाए, ट्रिग्नोमेट्री भी हो जाए, तो वैसे सम लेना। तो यहाँ पे ये चीजें आपकी कवर हो जाएगी। तो देखो यहाँ पे थ्री है, ये टू है, ये टू है, और इसमें से आप जो भी है, जैसे अगर समझो आप टू कर रहे हो तो two two four four six और नाइन। और चाहिए अगर आपके पास बहुत टाइम है तो देखो ये कॉम्प्लीमेंट्री का तो आपको देखना होगा वीडियो, इसकी रिक्वायरमेंट सब में पड़ने वाली है, एक सम चाहिए तो इसका सॉल्व कर लो। बट अगर जस्ट आपको ट्वेंटी तक स्कोर करना है तो मैंने आपको बताया कि कम, फिर आप यहाँ पे सम बढ़ा लो, आप यहाँ पे इसके तीन सम चार सम सॉल्व करो, इसके भी तीन चार सम सॉल्व करो। हाँ, जिन्होंने कुछ नहीं किया उनके लिए ये है कि टॉप टेन क्वेश्चंस करके भी, हाँ पर याद रखना उसके बाद आपको एक बार पेपर देखना है, बिना पेपर देखे मत जाना, नहीं तो फिर बहुत कल कंफ्यूजन होगा। आप देख लो भाई, वेरिएशन ऑफ पैरामीटर के क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, कभी कभार वो ब्रैकेट में लिख देते हैं, वैसे तो लिखेंगे, इस पे लिखेंगे, पर कॉचिस ये सब में वो लिखते नहीं है। तो मैंने कुछ हिंट दिया है सम सॉल्व करते टाइम कि ऐसा आया तो ये कॉचिस का सम है, तो प्लीज़ याद से आपको उसको देख लेना। तो एक ओवरऑल मैंने पूरा का पूरा आपको प्लानिंग बता दिया, उम्मीद कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। और आपको टू डेज का प्लानिंग भी मैं दे देना चाहता हूँ। देखो सबसे पहले जो मैंने टॉपिक्स बोले हैं वो टॉपिक्स आप फटाफट कवर कर दो, वो टॉपिक्स आज ही आपको कवर करना है। वो जितने भी मैंने टॉपिक्स बोले हैं, जैसे इसमें से ये टॉपिक्स आज ही आपको कवर कर देना चाहिए, साथ में जेड ट्रांसफॉर्म का तो मतलब दस मार्क्स तो आज कंफर्म कर लो। फिर इसके बाद फोर ईयर वाला करो तो अगर उसमें कुछ नहीं तो फाइव में से दो तीन तो मिल जाए अगर कुछ ना कुछ करने से। और बाकी का जो टॉपिक है अगर आज शाम को आपको टाइम मिला तो आप इसमें से कवर कर सकते हो, या तो आपका दूसरे एग्जाम का कुछ प्रिपरेशन करना है थोड़ा बहुत करो, पर आप बाकी के टॉपिक्स भी आप कवर कर सकते हो। जैसे ये वाला आज कवर कर दो, ये वाला भी आज ही कवर कर दो, तो टेंशन खत्म हो जाएगा यार, दस मार्क्स का काम तो हो गया, बीस मार्क्स तो आज ही बना लो। दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा हो कि ये वीडियो के आपके अंदर एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस लेकर आया है, और ज़रूर अगर आपको अच्छा लग रहा होगा तो नीचे याद से कमेंट करके जाना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि मैं मेरे वीडियोस के जैसे ही पूरे कमेंट रात को मैं पूरा का पूरा रीड करता हूँ। और आपको अभी पता होगा कि मैं अभी ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा बिजी था, साथ में मैं मेरे एप्लीकेशन के ऊपर सभी नए लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहा हूँ। सोचो एक टाइम पे मैं कितने काम कर रहा हूँ। साथ में हमारे diploma के भी एग्जाम्स बच्चों के चल रहे हैं, वो भी हैंडल करवा रहा हूँ। साथ में टेंथ के बोर्ड एग्जाम में हमने पूरे महाराष्ट्र में रिकॉर्ड बनाया, मोर देन ट्वेल्व थाउजेंड से ज़्यादा बच्चे हमारे लाइव सेशन में थे। टेंथ में हमने रिकॉर्ड बनाया, हज़ारों बच्चे हमसे ट्वेल्थ में ट्वेल्थ में हज़ारों बच्चे पढ़े। तो मतलब बहुत ज़्यादा बिजी होने के बाद भी हमारा फोकस आपके ऊपर है। तो प्लीज़ एक कमेंट और याद से वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हम 200 के पास हैं। तो अगर जल्दी जल्दी कर दोगे तो बहुत अच्छी बात है। और ये 500 लाइक का टारगेट है शॉर्टकट मेथड वाला, अगर आप करवा देते हो तो मैं ज़रूर वीडियो बना दूंगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।